चुनाव आयोग ने भी अपनी प्रेस कॉन्फरेंस में एक तरह से समुद्धे को उठाया और कहा कि अगर नेगेटिव नेलेटिव बनाये जाते हैं तो उससे मुश्किल हालात में काम करने वाले चुनाव कर्मियों को ठेस पहुंसती हैं कंट्री का कौना नहीं है कीचण में जाते हैं पाहर पे चड़ते हैं बूरा बोज लेके चड़ते हैं महिलाएं बच्चों को गोद में उठाके लेके आती हैं यह मैं दिखाऊंगा और जब निगेटिव नेरेटिव बनते हैं जब इनके उपर में आरोब लगते हैं तो सोच सबचनाओं के बाद वोटों की गिनती शुरू होने में अभी कुछ घंटे का वक्त बचा है लेकिन बीजेपी ने अभी से जीत की जश्टन की तयारी शुरू कर दी है इन दोर में मध्धप्रदेश की मंत्री तुलसे सिलावट मिठाई की दुकार पर पहुँचे और मिठाई का ओर्डर दिया इस दोरान कहा कि कॉंग्रेस सबने देख रही है जश्टन का 27 लोगों को इंतजार है और देश के सबसे सच सहर इंदोर में इस बार तयारियां भी कुछ खास है क्योंकि इस बार वीजेपी के तरफ से दावा किया दारा है कि देश की सबसे बड़ी जीत इंदोर में होगी क्योंकि कॉंग्रेस चनौवी में दान में थी नहीं और बड़ी जीत के तयारियां अंदोर में सुरू हो चुकी है इंदोर के चाओनी में एक मिठाई दुकान में सब्सक्त में मौचूद हूँ तस्वीर भी आपको दिखाना जाओंगा जल संसादन मंति तुलसी सलावट आपको तस्वीर नज़र आएंगे जशनी के तयारियां सुरू हो चुकी है और परिणाम आने के पहले ही एक दुसरे का मुझ मिठा कराया जा रहा है तयारिय कर रहा है यह पूरे देश में जस्ट मंदा है तरफा भारती जंता पार्टी की फिर से तीसरी बार चार सो सी आप भी मिठाई का स्वाथ चकने आये हैं कल इंदोरी भी चकेंगे कारकरता चकेंगे इसलिए तो आए अटर देने यह पूरे इंदावर नहीं पूरे मद्वजें पूरे देश में जस्ट मंदा है क्योंकि फिर से तीसरी बार हमारी देश के गोरव तेजस्टी सारे रिकार भारती जन्ता पार्टी के पित्यासी हमारे लोगप्री सांसरत संकल ललवानी जी मोधी जी के नहित्तोत में तोड़ने आ रहे हैं मद्य प्रदेश में 29-29 और देश में अपकी बार 400 बार फिर से मोधी सरकार बीजेपी जशनी के तयारियां सुरू कर चुकी है अर इस मठेय के दुकान में मौदूद है और तमाम मिठायों की दुकान में इसमक्त आपको भी ज़ेपी के कारकरता नजर आएंगे तो कल बड़े जशनी के तैयारी जो सुरू ही, कल बड़े जशनी तैयारी देखने को भी मिलेगी, क्योंकि बड़े जीत का दावा भी भारती जन्ता पार्टी इन दोर ते कर रही है बिड़ जनलेजिस्ट डगले साथ मिथलेश गुपता नियूज एटीन इन दोर हमारे साथ दो खास बैमान जुड़ गए हैं, दो हमारे खास सयोगी जुड़े हूए हैं इन दोर से मिथलेश गुपता जिनकी रिपोर्ट आपने देखें और राइपुर से आकाश हमारे साथ जुड़ चुके हैं मितलेश सबकी अपनी अपनी तयारिया हैं तयारिया आपने हमने भी की है कल के लिए मेगा कवरज के लिए तयारिया बीजेपी वाले कर रहे हैं मुँ मिठा करा रहे हैं और मिठाईयों के ओर दे रहे हैं तयारिया वेपक्ष की भी यहाँ पर हैं वो सवालों की जड़ी लेक बड़े जीत के तयारी चल रही लेकिन दिग्बिजे सिंग ने जो बयान दिया है कि अगर 300 के उपर सीट आती है तो यानि एबियम का केल हो गया और अगर 300 के अंदर है बिल्किल वी नहीं यह से वरिष्ट नेताओं की सोच खराब है उनको सोचना चाहिए कि जहां पर कांग्रेस जीतती है वहाँ इबियम सही है और जहां बीजेपी जीतती है वहाँ इबियम खराब हो गई दूसरे सुना अधिकारियों पर कर्मचारियों पर लांचन लगाना की वीजेपी के एजेंट यह वह गया वह हो गया मैं किसी पांटी से बिलंग नहीं करता हूं लेकिन एक सोच बता रहा हूं कि यह कांगरेस के वरिष्ट नेता है कांग्रेस पार्टी ने भारत देष पर रखे, जनता को क्या लगता है कि जिस तरीके से काई ने कहीं हार हो रही है और बीजे-पी एक बढ़ी बढ़क अगरं वह जनता के लिए काम करेगा तो जरूरा है जनता उसको पसंद करेगी और यह पिछले दस सालों में हुआ है हमने भी देखा है जो कि पिछले 50 सालों में कभी नहीं हुआ जो पिछले 10 सालों में हुआ इसलिए जंता उनके साथ है घडले से आने वाले पास सालों में और देखना आपकी कितना विकास होगा और भारत देश कहां से कहां जाएगा चलिए कुछ लोग और उनसे पूछ लेते हैं उनके मन में क्या है एबियम को लेकर जो बार-बार सवाल खड़ी किया जाता है नेताओं के द्वारा क्या लगता है कि ये सही है नई गलत है एबियम बिल्कुल सही है जनता मानती कि एबियम बिल्कुल सही है बिल्कुल मानती है कि नेता नहीं मान रहे है, नेता कह सकते हैं, कि कुछ मुद्दा तो बचा नहीं है, आप कॉंग्रेस के पास किसी भी तरह से, तो अब जो भी हण्यान आ रहा है, वह A.V.M. पर लेके जा रहा है, सब कुछ इन दोर के गर बात करते हैं तो इन दोर में आखाश कर लेते हैं राइपूरे का भी हाल जाल Mia अखा हैं कि राइपूर में किस तरह से टाया है में उन सवालों को लेकर सियासी बयानबाजी सियासी गल्यारों में क्या माहर देखे एक्जिट पोल के जो नतीजे आए हैं